Hi everyone, very very good morning, good afternoon, good evening. जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए CMA inter group two, CMA inter group two की कॉर्पोरेट अकाउंट की स्ट्रेटेजी, और बहुत जल्द OMSM की भी आ जाएगी, तो बने रहिए चैनल पर। देखिए, ग्रुप टू के कॉर्पोरेट अकाउंट में ऑडिट का पार्ट भी आ जाता है, जिसके अंदर लास्ट में तीन, लास्ट में जो आपके तीन क्वेश्चन है वो ऑडिट से रिलेटेड है। अब यहां पर ऑडिट मैं नहीं पढ़ाता, हमारे ही एक फैकल्टी है उमेश सर, वो पढ़ाते हैं, तो वो जल्द ही आपके ऑडिट के लिए स्ट्रेटेजी भी बता देंगे कि इनमें जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो किस चैप्टर से और कहां से आ रहे हैं, राइट। मैं फर्दर डिस्कशन कर लेता हूं बाकी चीजों के लिए। एमसीक्यू में भी ऑडिट और कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के क्वेश्चन मिक्स आ रहे हैं, तो इसमें कुछ क्वेश्चन कॉर्पोरेट अकाउंट के मिलेंगे, कुछ क्वेश्चन एमसीक्यू में। अच्छा, स्ट्रेटेजी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताऊं, ये कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एग्जम्पशन स्कोर करने वाला सब्जेक्ट है, क्योंकि इसमें बेनिफिट ये है उन स्टूडेंट के लिए जिनको थ्योरी नहीं आती है और नहीं पढ़ना चाहते, वो इस पे फोकस कर सकते हैं और कुछ पार्ट थ्योरी का याद कर सकते हैं। बट जब आप ये कॉर्पोरेट अकाउंट और ऑडिट दोनों स्ट्रेटेजी को मर्ज करोगे ना, तभी आप ये कंप्लीट स्ट्रेटेजी बनेगी। ऑडिट के सर हमारे इसी एक दो दिन में डाल देंगे वीडियो, मैं बोल दूंगा, तो वो बाकी बता देंगे कि कहां से ये आ रहा है, तो मर्ज करके आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, राइट। दूसरी बात, जैसे कि आपको पता है क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर एट तक हमारे पास सात क्वेश्चन होते हैं, जिसके अंदर हमें पांच अटेम्प्ट करने होते हैं। अगर आप देखें तो चार क्वेश्चन आपके किसके हैं, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के हैं, चार क्वेश्चन, पांच अटेम्प्ट करने हैं। अब जिस स्टूडेंट को थ्योरी पसंद ही नहीं है, वो याद ही नहीं कर पाता, उसने पढ़ा ही नहीं है, तो इनमें से कोई एक क्वेश्चन सेलेक्ट करके बाकी चार ये सेलेक्ट कर लो, हो गए आपके पांच क्वेश्चन। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि जिस स्टूडेंट को थ्योरी पसंद है, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग पसंद नहीं है, वो नहीं कर पा रहा कॉर्पोरेट अकाउंटिंग को, तो यहाँ के तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पर यहाँ के एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो, चार दो क्वेश्चन यहाँ पर अटेम्प्ट कर लो। अच्छा, अब बाकी स्टूडेंट की बात कर लेते हैं जो मिक्सअप है, इनको कहते हैं कि यार हम थ्योरी भी पढ़ चुके हैं और हम कॉर्पोरेट अकाउंटिंग भी, मतलब जो अकाउंट वाला पार्ट है वो भी हमने कर लिया और ऑडिट वाला पार्ट भी हम कर चुके हैं। हमें बस ये देखना है कि कौन सा हमें छोड़ना सही चाहिए। अच्छा, सबसे पहले हम वो सब्जेक्ट देखते हैं, वो चैप्टर देखते हैं जिसमें सबसे कम वेटेज है और सबसे ज्यादा स्कोर हमें दे रहा है। सबसे पहले आता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो कि आपको पता है ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है, इतने कम वेटेज रख, वेटेज तो बहुत ज्यादा रखता है, पर इसकी जो वेट ऑफ सिलेबस है वो कम है, वेट ऑफ कॉन्सेप्ट है वो कम है, तो इसको तो आप कंपलसरी अटेम्प्ट करो ही करो।
जब पिछली बार स्ट्रेटेजी लेकर आया था तो मैंने कहा था बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी वाला पार्ट छोड़ देना, बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी वाला, वाला पार्ट छोड़ देना। आज मैं ऐसा नहीं कहूंगा, क्यों? रीजन सुनो। बैंकिंग इलेक्ट्रिसिटी इंश्योरेंस वाले पार्ट में करना क्या है, देखो इसमें ना मैंने बहुत पेपर को एनालाइज करा, पिछले सारे अटेम्प्ट के पेपर एनालाइज करे, नए सिलेबस के जितने भी मॉडल टेस्ट पेपर थे या एक्चुअल पेपर थे उनको एनालाइज करा, और एक चीज समझ में आई कि जो बैंकिंग इंश्योरेंस और इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर है, इन चैप्टर को जब आप करते हो ना तो इन चैप्टर से छोटे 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 क्वेश्चन बनते हैं, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है, उन कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बने हुए। जिन स्टूडेंट ने मेरे से corporate accounting पढ़ा है, मैंने आपको पढ़ा बताया भी था क्लास के अंदर कि बड़े छोटे छोटे बड़ा क्वेश्चन तभी कर पाओगे आप छोटे छोटे कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन। एक होता है छोटे कॉन्सेप्ट, उसके कोई क्वेश्चन नहीं होता। इसमें ऐसा है कि कॉन्सेप्ट पढ़ा उसके क्वेश्चन भी है, कॉन्सेप्ट पढ़ा उसके क्वेश्चन भी है, छोटे छोटे, और तब जाकर वो बड़ा कॉन्सेप्ट बनता है। मैंने ये एनालाइज करा, मैंने ये देखा पिछले टाइम के सारे पेपर को ध्यान में रखते हुए ये देखा कि इन चैप्टर से कभी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूछ ही नहीं रहा, बैंकिंग चैप्टर से फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूछ ही नहीं रहा कि बैंकिंग चैप्टर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऊपर देता रहा बड़ा वाला, तो नीचे वो पूछ नहीं रहा। अब नीचे क्या पूछ रहा है, नीचे पूछ रहा है छोटे कॉन्सेप्ट के छोटे क्वेश्चन। मैंने इतने पेपर देखे, आप मेरे को यकीन नहीं हो रहा, आप खुद देख लो अपने पेपर, पीछे पे, पास्ट ईयर पेपर देख लो, चाहे बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले पार्ट है ना चैप्टर में एक एक क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में दे रखा है, सिर्फ सिंगल सिंगल क्वेश्चन दे रखा है सभी के, वो पूछ ही नहीं रहा। इंस्टीट्यूट ने कहा भाई हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है ही नहीं, हमारे लिए बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी में इंपॉर्टेंट है इससे पहले के जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है। याद करो क्लास के अंदर मैंने बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी कराया था, तो मैंने आपको ये कहा था कि फोकस करना इन छोटे छोटे क्वेश्चन पे, सारे क्वेश्चन भी कराए थे मॉड्यूल के क्लास के अंदर और छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पे फोकस कराया था। अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी नहीं पढ़ा हुआ, पढ़ा था पर उसको समझ नहीं आया है, वो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट क्लियरिटी नहीं हो पा रही है, तो आप हमारा सिर्फ बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी वाला मॉड्यूल भी बाई कर सकते हैं दोस्त। मत खरीदो पूरा, आप डायरेक्टली ये भी बाई कर सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, मैं उन स्टूडेंट को बता रहा हूं जिन स्टूडेंट ने बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी नहीं पढ़ा, पर मैं ये कहूंगा, आज पर्सनली गाइड करूंगा कि इस चैप्टर को करके जाने हैं। ये तीनों चैप्टर करने से आपके चौदह मार्क्स आ जाएंगे, क्योंकि इनमें जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना वो बहुत आसान है सर, इतने से क्वेश्चन है और इतने से ही आंसर है, एक एक पेज के आंसर है, जबकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपको पता है कितना बड़ा हो जाता है, एक एक पेज का आंसर। तो क्वेश्चन ये करे कि अगर आपने बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा है, ठीक है जी, मेरे से पढ़ा है, तो मैंने आपको क्लास में एक्सप्लेन भी करा, हजार बार बोला होगा कि देखो ये वाला कॉन्सेप्ट है छोटे वाले ये जरूर आएंगे, ये कॉन्सेप्ट छोटे वाले जरूर आएंगे। मैं आपको दिखा भी देता हूँ नोट्स के अंदर भी दिखा दूंगा एंड में नोट्स में कि मैंने इनमें आपको बताया कि छोटे क्वेश्चन आएंगे और उन्हीं में से आ रहे हैं, सारे कराए हुए हैं। कृपया करके बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी छोड़कर मत जाना, ये कोई ज्यादा बड़े चैप्टर नहीं है। इनके जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला पार्ट है ना, क्वेश्चन बड़ा वाला, वो सारा छोड़ देना, बट अंदर के जो छोटे छोटे वाले पार्ट है वो जरूर करना। फिर, फिर भी एक वीडियो लेकर आ जाऊंगा और उसमें बता दूंगा नंबर्स ऑफ सेलेक्टिव कॉन्सेप्ट कि ये कॉन्सेप्ट से ये क्वेश्चन बन रहा है, इससे आने के चांस है। अच्छा स्कोर कर सकता है बैंकिंग इलेक्ट्रिसिटी इंश्योरेंस, अच्छा स्कोर दे सकता था। पिछली बार मैंने स्ट्रेटेजी मना करा था, इस बार मैं कहूंगा इसको आप जरूर करिए। दूसरी, एएस में ना स्टूडेंट कर नहीं पाते, दिक्कत ये है। तो इस बार मैं कहूंगा कि आप फोकस ज्यादा corporate accounting में रखें और ऑडिट में फोकस कम करना चाहो तो कर सकते हैं। थ्योरेटिकल पार्ट है, याद भी नहीं हो पाता, तो फोकस क्या रखें। इस बार की जो मेरी स्ट्रेटेजी उस पर मेरा फोकस अकाउंट corporate accounting में रहने वाला है। जो मैं आपको कहूंगा कि इस चारों के चारों क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करके आइए पेपर के अंदर। सर पिछली बार मैंने ये क्वेश्चन छुड़वा दिया था, ये वाला कहा था कि ये मत करना, पर इस बार मैं कहूंगा ये चारों के चारों करिए। अब रीजन क्या है, देखिए अगर आप ये चार क्वेश्चन करेंगे, सुन लो मेरी ध्यान से, एएस कोई बड़ी चीज नहीं है। एएस हर पिछले ग्रुप वन में भी थे, ग्रुप टू में भी थे, एएस आने आने होते हैं, फाइनल में भी आएंगे ही आएंगे। एएस के अंदर आपको पता है, आप खुद, मैं भी एक बार पूरा एनालाइज कर, एएस का मैंने इतना एनालाइज नहीं करा हुआ, एएस आता है इसमें इतना पर गारंटी है, पर ये नहीं एनालाइज करा कि कहां से आता है। इसमें मैंने एनालाइज करा था इस बार। इस बार मैं इसको एएस का एनालाइज करके ये बता दूंगा कि ज्यादातर कहां से इंस्टीट्यूट पूछ रहा है। बार बार आप भी कर सकते हो घर में बैठकर कि सारे पेपर खोज लो और देख लो कि कहां कहां से आ रहा है, उसका आप उतना पोर्शन करके जाओ। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन होता है, यहाँ वाला एक ऐसा क्वेश्चन होता है, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत क्लासेस देखनी होती है और तब जाकर हम इसको अटेम्प्ट कर पाते हैं। आपको पता है पहला वाला क्वेश्चन तो वही आएगा, share forfeiture, reissue of share वाला आने वाला है। दूसरे में अंडरराइटर आ जाता है, ये रिडम्पशन ऑफ इक्विटी, दूसरे वाले पार्ट में कुछ भी हो सकता है। ज्यादातर देखा गया है अंडरराइटर और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, इनमें से देखा गया है। बाकी इसके अलावा और भी आ सकता है अलग चीज, क्योंकि इसमें पहले वाले चैप्टर में बहुत कॉन्सेप्ट है। तो अगर आपकी स्ट्रेटेजी कुछ इस तरीके से रहेगी, corporate accounting का सिलेबस पूरा करो, corporate accounting वाला सिलेबस पूरा करो। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि आप मेरा पूरा corporate accounting कर दो, बिल्कुल नहीं कहने वाला, क्योंकि सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा, बहुत ज्यादा वीडियो है, नहीं कर पाओगे। हाँ अगर ये नहीं करा, क्योंकि ये बहुत कम करते हैं, ये सारे स्टूडेंट कर ये भी कर लेता है, ये भी कर लेता है, पर ये वाला पार्ट नहीं करते स्टूडेंट, कहीं मिलता नहीं उनको, मिलता है तो उनको समझ नहीं आती चीजें। इसके लिए आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, नीचे दिए गए चीजों में नीचे दिए गए नंबर है, उस पर आप व्हाट्सअप कर देना, लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां लिखना कि मुझे banking insurance electricity chapter wise class खरीदनी है, तो हम आपको एक लिंक भेज देंगे how to buy chapter wise class, और वहां से आप ये क्लास खरीद कर, ये इतने इतनी वीडियो है, मतलब हर चैप्टर के अंदर सात आठ वीडियो है, सात आठ सात आठ सात आठ होगी। मैं ये गारंटी कह रहा हूं, अगर सात आठ वीडियो आपने देख लिया, अभी टाइम है उतनी वीडियो देखने का, लगभग बीस वीडियो मान के चलो, बीस वीडियो देख लेना आपने, बीस दिन बचे हुए, बीस नहीं पच्चीस छब्बीस तीस दिन बचे हैं मान लो, बीस वीडियो भी देख लेना, मैं आपको गारंटी कह रहा हूं पेपर में आप अटेम्प्ट करके आ जाओगे, हंड्रेड परसेंट कोई सा भी क्वेश्चन आएगा आप अटेम्प्ट कर लोगे। ये है।
यहां मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं मत खरीदो, नहीं खरीदना मत खरीदो, बट, बट ये करके चले जाओ, ये करके चले जाओ। इस बार बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी काफी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रखता है हमारे सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से, अच्छा मार्क्स स्कोर कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि क्वेश्चन बहुत छोटे आते हैं, इसको करने से आपका वेटेज ऑफ समय, जो समय है, समय है ना आपका टाइम जो है वो कम कंज्यूम होगा। आपको पता है इसमें सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूम होने वाला है। फिर हमें एक ऐसा क्वेश्चन सेलेक्ट करना है जहां पर टाइम कम लगे और हम विद इन टाइम अपना सिलेबस, अ, कंप्लीट कर पाए पेपर। तो स्ट्रेटेजी के अनुसार इस बार corporate accounting में फोकस रखना है। अगर आप छोड़ना चाहते हो तो देख लो, इनमें इस पहले वाले में से कुछ छोड़ना चाहो तो छोड़ दो, पर इनमें से मत छोड़ना, इन तीनों में से ये तीन अटेम्प्ट करना ही करना है। तो तीन तो ये हो गए, कोशिश रहेगी चौथा ये भी अटेम्प्ट करो, क्योंकि ये तो हर किसी स्टूडेंट ने करा होगा शुरुआत में, आप मत छोड़ो उसको। तो चार यहां से हो गए और एक यहां से सेलेक्ट कर लो। बाकी अगर आप ऑडिट वाले सर हमारे वीडियो भेजेंगे, आपको डालेंगे, इसमें से ऑडिट में कुछ सेलेक्टिव क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दे देंगे वो आपको। ऑडिट वाले पार्ट के अंदर कुछ चीजें हैं तो एक दो क्वेश्चन यहां पर सेलेक्ट कर लेना, दो करना क्यों, रीजन फॉर आपके पास backup. Let suppose corporate accounting में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं आया जिसमें ऑडिट में हम दो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे, तो दो कर लो, कॉर्पोरेट में एक छोड़ देना, बाकी दो तीन कॉर्पोरेट में कर लेना। तो कॉर्पोरेट अकाउंट में तीन कर लेना, दो इसमें कर लेना। हालांकि करके corporate accounting पूरा जाओ, बैंकिंग इंश्योरेंस इलेक्ट्रिसिटी भी करके जाओ सर, इस बार गारंटेड आएगा ही आएगा। बाकी स्ट्रेटेजी के अनुसार एक बार ऑडिट वाले सर डाल देंगे, फिर आप अपने हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाना एक खुद से अपने पर्सनल उसकी, अ, स्ट्रेटेजी के हिसाब से कि ज-, जितना आपने कोर्स कर रखा है, जितना आपने कोर्स कर रखा है उस हिसाब से बनाना कि आप क्या छोड़ना चाहते हो, किस चीज का छोड़ना चाहते हो। दो चीज तो मत छोड़िएगा, एक या और एक ये, क्योंकि ये दोनों ऐसी चीज है जो आपको अच्छा स्कोर दिला सकते हैं। वेटेज कम है, कम पढ़ना पड़ता है इनके लिए, इसके लिए बहुत पढ़ना पड़ता है और इसके लिए भी कम पढ़ना पड़ता है, तो एएस तो मत ही छोड़कर जाना। ये तीन चीजें आप मत छोड़ के जाइएगा, इसमें से देख लेना छोड़ना है। अगर ये आपने पढ़ रखा है तो आप छोड़ने का कोई फायदा नहीं है। कई बार कहता हूं कि ये छोड़ दो, स्टूडेंट कहता है ये तो पढ़ लिया मैंने सर, अच्छी बात है पढ़ लिया तो आप इसको करो कंटिन्यू, इनमें से देख लेना, ठीक है जी। तो ये वेटेज आपको खुद देखनी है कि मुझे कौन सा छोड़ना है कौन सा नहीं छोड़ना है। ऑडिट, क्योंकि मैं इसमें ये नहीं कह सकता ना क्योंकि ऑडिट मेरा पार्ट नहीं है, ऑडिट मेरा पार्ट होता तो फिर मैं आपको मर्ज करके बता देता क्या छोड़ना सही रहेगा। ऑडिट वाले सर डालेंगे तो आप एक बार मर्ज कर लेना दोनों वीडियो को, देख लेना कि किस चीज को सही रहेगा। बाकी इस बार बैंकिंग इलेक्ट्रिसिटी इंश्योरेंस का क्वेश्चन करके जाइए, चैप्टर करके जाना जिसमें आपके अच्छा स्कोर आ सकता है। ये चैप्टर ऐसे है जहां पर आपको छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट कम मिलेंगे, छोटे-छोटे क्वेश्चन भी मिलेंगे, बड़े क्वेश्चन नहीं है, छोटे-छोटे क्वेश्चन ही है और आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे सर। चलिए सर, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं OMSM की वीडियो में, अ, OMSM वाली वीडियो में मिलते हैं, OMSM की स्ट्रेटेजी बनाते हैं। बाकी अगर आपको ये चाहिए तो नीचे आप मैसेज कर सकते हैं, हम आपको लिंक भेज देंगे, ठीक है जी। Have a nice day, bye bye and take care.